Hello students, welcome to commerce with Ashok. मैं हूं अशोक कुमार और आज हम बात करेंगे bartersystem के बारे में। स्टूडेंट्स, bartersystem एक्चुअली एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें किसी भी प्रोडक्ट, सर्विस को लेते हुए आपको उसके लिए पैसे देने की ज़रूरत नहीं होती। आप किसी भी कमोडिटी को लेते हैं तो उसके बदले में आप कमोडिटी ही देते हैं या अपनी कोई सर्विस देते हैं। ये एक बहुत ही पुराना सिस्टम है जो कि इतना ही पुराना है जितना इंसान का अपना वजूद। इंसान को अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती थी और करेंसी इन्वेंट नहीं हुई थी, तो इंसान ने उसका ये तरीका निकाला कि जिसके पास जो कमोडिटी एक्स्ट्रा होती थी वो अपनी उस कमोडिटी को किसी दूसरे से एक्सचेंज करा लेता था, या अगर उनके पास कोई कमोडिटी नहीं होती थी तो वो जिस काम में एक्सपर्ट होता था दूसरों के लिए वो काम कर देता था और उसके बदले में वो उनसे कोई कमोडिटी, कोई प्रोडक्ट, कोई भी चीज़ ले लेता था। लेट सपोज़ अगर आप खेत में काम करने में एक्सपर्ट हैं या आप किसी को कोई काम सिखाने में एक्सपर्ट हैं तो आप वो काम किसी और के लिए कर सकते हैं और उनसे कोई कमोडिटी या कोई और काम करा सकते हैं। ये सिस्टम बहुत ही ज़्यादा मशहूर हुआ और ये पूरी दुनिया में चल पड़ा और आज भी ये सिस्टम कई जगहों पर चल रहा है। हालांकि bartersystem बहुत अरसा पहले करेंसी के इन्वेंट होने के साथ ही ख़त्म हो गया था, लेकिन ये कभी भी इस दुनिया से मुकम्मल तरह से ख़त्म नहीं हुआ। अभी भी ये इस दुनिया में चल रहा है। मैंने यहाँ पे कुछ वेबसाइट्स के नाम आपके सामने शेयर किए हैं, एक वेबसाइट का स्क्रीनशॉट भी शेयर किया है। ये वेबसाइट्स अभी भी bartersystem पे डील करती हैं। आप अपना कोई भी एक्स्ट्रा सामान इनको दे सकते हैं और उसके बदले में इनसे कोई दूसरी कमोडिटी ले सकते हैं। स्टूडेंट्स, bartersystem बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे वाला था। अपनी जगह उसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी थे लेकिन फ़ायदे भी थे। तो चलिए सबसे पहले उसके advantages डिस्कस करते हैं कि उसके क्या-क्या advantages थे। तो सबसे पहला जो bartersystem का एडवांटेज था, ये बहुत ही सिंपल था, यानी आप एक कमोडिटी लें और दूसरी कमोडिटी दे दें, यानी आपके पास जो भी चीज़ एक्स्ट्रा है आप वो किसी और को दे दें और उसके बदले कोई और चीज़ ले लें जिसकी आपको ज़रूरत हो। बस लेना और देना था, इससे अलावा कोई और इसमें कॉम्प्लिकेशन नहीं थी। तो बहुत ही सिंपल सिस्टम हुआ करता था ये।
दूसरा इसका जो एडवांटेज था वो ये था कि इसमें पैसे या मनी इन्वॉल्व नहीं थी, तो मनी से इन्वॉल्व कोई प्रॉब्लम भी नहीं होता था। जैसे कि आज के वक्त में हम करेंसी के थ्रू डील करते हैं तो ज़ाहिर सी बात है हमारी गवर्नमेंट जितनी ज़्यादा नोट्स प्रिंट करती है, इन्फ्लेशन भी उतना बढ़ता जाता है, फिर हमें टैक्स भी देने पड़ते हैं। तो bartersystem में जब करेंसी इन्वॉल्व ही नहीं थी, मनी इन्वॉल्व ही नहीं थी, तो ना टैक्स देना पड़ता था और ना इन्फ्लेशन होती थी। अब आते हैं कुछ प्रॉब्लम्स की तरफ। ये वो प्रॉब्लम्स हैं जिनकी वजह से bartersystem ख़त्म हो गया और इंसान को करेंसी इन्वेंट करनी पड़ी। तो जो पहला जो प्रॉब्लम था वो था नीड ऑफ डबल कोइंसिडेंस। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि लेट सपोज़ आप शूज़ बनाने में एक्सपर्ट हैं, आप शूज़ बनाते हैं, आज आपने शूज़ बनाए और उसके वो शूज़ दे के आपने अपने किसी पड़ोसी से शूज़ के बदले में मिल्क ले लिया, तो आज के दिन तो आपका गुजारा हो गया मिल्क का। अगर कल आप दोबारा एक और पेयर शूज़ का लेके आप अपने पड़ोसी के पास जाएंगे तो कल शायद वो आपको शूज़ के बदले मिल्क नहीं देगा, क्योंकि उसके पास पहनने के लिए पहले से ही एक पेयर ऑफ शूज़ है जो आपने उसे कल दिया था। आज उसे शूज़ के बदले में कुछ और चीज़ चाहिए होगी, लाइक टमाटोज़। अब आपको मिल्क तब मिलेगा जब आप उसको टमाटोज़ देंगे। अब आपको पहले वो आदमी ढूंढना पड़ेगा जिसको आपके शूज़ की नीड भी हो और वो बदले में आपको टमाटोज़ भी दे सके। तो जब आप किसी ऐसे आदमी के पास जाते हैं जिसके पास टमाटोज़ हों, आप उसे शूज़ देते हैं और टमाटोज़ लेते हैं। वो कहता है कि आप भले टमाटोज़ ले जाओ लेकिन मुझे शूज़ नहीं चाहिए, मुझे शूज़ के बदले में आप कोई और चीज़ दे दें, लाइक पटेटोज़ और लाइक और कोई चीज़। अब उसे टमाटोज़ लेने से पहले आपको उनको वो चीज़ देनी पड़ेगी जिनकी उनको नीड है। तो ये lackoddoublecoincidance का बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम था, यानी जिस चीज़ की आपको नीड हो और जो चीज़ आपके पास एक्स्ट्रा हो वो भी अगले को नीड हो। तो इस वजह से bartersystem में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स थे। सेकंड जो प्रॉब्लम था bartersystem में वो लेक ऑफ डिविजिबिलिटी था। अब हम इसको ऐसे सपोज करते हैं कि आपके पास एक गोट है, ये गोट यानी बकरी। अब वो गोट आप टेन किलोज ऑफ टमाटोज़ के बदले में दे सकते हैं। जब आप टमाटोज़ लेने जाते हैं उस गोट के बदले में तो आपका पड़ोसी कहता है कि मेरे पास तो ओनली टू केजीज ऑफ टमाटो यानी टू किलोज ऑफ टमाटोज़ हैं। अब अगर आप उनसे टू किलोज ऑफ टमाटोज़ लेते हैं तो जाहिर सी बात है आपकी बकरी या आपकी गोट तो equal to ten kilos of tomatoes है, तो आप उसे अपनी गोट का थोड़ा सा हिस्सा काट के तो दे नहीं सकते क्योंकि इस तरह से आपकी गोट मर जाएगी। तो अब आपको आप, आप कैसे उससे अपनी तरफ से जो भी कमोडिटी देंगे वो कैसे आप उसे डिवाइड करेंगे? तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था। एक और जो प्रॉब्लम था bartersystem में वो था lack of common measure of value, यानी किसी कमोडिटी के बदले में अगर दूसरी कमोडिटी दी जा रही है तो कितनी क्वांटिटी में या कितनी वॉल्यूम में दी जाए। आज आप देखते हैं कि गोल्ड कितना महंगा है, हमें बिल्कुल ही मामूली क्वांटिटी में गोल्ड मिलता है एक लाख रुपए में। अगर हम वही एक लाख रुपए कोई और कमोडिटी लें लाइक पटेटोज एंड टमाटोज तो शायद हमें ट्रक भर के मिले। तो lack of common measure of value भी एक प्रॉब्लम था कि किस कमोडिटी के बदले दूसरी कमोडिटी कितनी क्वांटिटी कितनी वैल्यू में दी जाए, प्राइस कैसे डिसाइड की जाए, कोई ऐसा इसका सिस्टम नहीं था।
और जो एक और जो प्रॉब्लम था वो था केयरिंग एंड स्टोरिंग प्रॉब्लम, यानी अगर आपने अपनी गोट के बदले टेन किलोज ऑफ टमाटोज़ ले तो ली हैं, लेकिन आप उनको कैरी कैसे करेंगे, क्योंकि ट्रांसपोर्ट तो थी नहीं, और अगर आपने कैरी कर भी लिया तो आप स्टोर कैसे करेंगे। अगर आपके पास बहुत सारी बफेलोज थी, काउज थी और आपके पास उन सब का मिल्क भी था, तो जिनको आप मिल्क देंगे या जिनको आप मिल्क देने जाएंगे तो आप उस मिल्क को कैरी कैसे करेंगे। अगर आपसे कोई वो दो दिन मिल्क लेने वाला ना भी हो तो आप दो दिन तक उस मिल्क को अपने पास कैसे स्टोर करेंगे, क्योंकि ना तो स्टोरिंग फैसिलिटीज़ थी, ना तो ट्रांसपोर्टिंग फैसिलिटी थी, और जब तक आपको कोई ऐसा आदमी ना मिल जाता जिसको मिल्क की नीड थी, तब तक आप कैसे उस मिल्क को अपने पास रखते, तब तक तो मिल्क क्योंकि पेरिशेबल गुड्स है तो वो ख़राब हो जाता। तो ये बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे bartersystem में, जिनकी वजह से bartersystem ख़त्म हो गया और आखिरकार मनी इन्वेंट हो ही गई। और जब मनी इन्वेंट हो गई तो bartersystem की जगह फ़ौरन ही मनी यानी करेंसी ने ले ली। तो स्टूडेंट्स, ये था आज का bartersystem. हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि आपके शेयर करने से किसी स्टूडेंट का भला हो सकता है। थैंक यू सो मच, और हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you students.